ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं newsabhiabhi, खबर, तहकीकात, हकीकत।
देवबंदी उलेमा कारी इशहाक कोरा ने कोरोना वायरस को वबा बताते हुए कहा कि ये एक वबा है जो पूरी दुनिया में फैल रही है। इसका असर अब हिंदुस्तान में भी देखा जा सकता है, जिसको हमें बहुत गंभीरता से लेना चाहिए। और साथ ही शाहिन बाग में बहुत सारे लोग इकट्ठा हैं और धरना प्रदर्शन कर रहे हैं सीएएए के खिलाफ, एनसीआर के खिलाफ। ऐसे में सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि उन लोगों को एक आश्वासन देकर उन लोगों को भरोसे में लेकर ये कहा जाए कि अभी हम इसे लागू नहीं करेंगे, जिसके चलते वह लोग फिलहाल इस धरने प्रदर्शन को बंद करें ताकि जो प्रोटोकॉल भारत सरकार द्वारा आया है कोरोना वायरस को लेकर कि अधिक भीड़भाड़ वाले इलाकों में नहीं जाना चाहिए और भीड़भाड़ वाले इलाके को छोड़कर अपने अपने घरों में जा सकें। और अगर सरकार आश्वासन दे देती है तो उनको यह धरना प्रदर्शन खत्म कर देना चाहिए।
देखिए, कोरोना वायरस जो एक वबा पूरी दुनिया में फैल रही है, इसका असर हिंदुस्तान में भी आ चुका है। ये एक ऐसी वबा है जिसको हमें बहुत गंभीरता से लेना चाहिए। साथ ही शाहिन बाग में बहुत सारे लोग इकट्ठा हैं, वहाँ पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं सीएएए के ख़िलाफ़, एनपीआर के ख़िलाफ़, साथ साथ एनआरसी को लेकर बहुत गंभीरता से उन्होंने धरना प्रदर्शन कर रहा कर रखा है। ऐसे में सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि उन लोगों को अपने आश्वासन में ले, उनको भरोसा दिलाए, जिससे कि जल्द से जल्द धरना प्रदर्शन ख़त्म हो, क्योंकि जान से बढ़कर कुछ नहीं होता, ये हकीकत है। और इसकी जिम्मेदारी सरकार की बनती है और सरकार अगर उनको आश्वासन दे देती है तो उनको धरना प्रदर्शन ख़त्म कर देना चाहिए।
तो सर ऐसे में क्या आपको क्या लगता है कि जो कोरोना वायरस है, जिसे आप वबा बता रहे हैं, ये इतनी खतरनाक भी है, तो ऐसे में क्या देवबंद से कोई फतवा जारी होना चाहिए?
देखिए, देवबंद से फतवा, फतवे को पहले हम लोगों को समझना चाहिए कि फतवा क्या होता है। फतवा जो है किसी के पूछने पर दिया जाता है। उसमें पूछा जाता है कि क्या फरमाते हैं उलमाए दीन व मुफ्तियान इकराम इस मसले के बारे में कि शरीयत के अनुसार हम ये कार्य कर रहे हैं, ये जायज़ है या नाजायज़ है। उसके बाद ही फतवा दिया जाता है। पहले तो फतवे के अर्थ को समझने की ज़रूरत है। साथ ही दारुल उलूम देवबंद ने अपील जारी की है और एक बार नहीं दो दो बार जारी की है कि आप लोग सफाई सुथराई का ख्याल रखें और कोई भी ऐसे स्थानों पर ना जाएं जहां पर आपको वबा फैलने का या वबा लगने का डर हो। तो इस तरह की अपीलें दारुल उलूम जारी कर चुका है। दारुल उलूम के ज़िम्मेदारों ने अपील जारी की है, देवबंदी उलमाओं ने अपील जारी की है।
क्या संदेश देना चाहेंगे अब आप?
मेरा संदेश यही है कि ये एक अज़ाब इलाही है। खुदा को खुश करने के लिए जितनी इबादतें की जा सकती हैं वो करनी चाहिए। साथ ही डॉक्टर्स जिन चीज़ों से बचने का मशवरा दे रहे हैं उसका भी पूरा ख्याल रखा जाए, क्योंकि हमारे यहाँ एक हदीस में आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जहाँ वबा फैल रही हो आप लोग वहाँ ना जाओ, और जहाँ आप रह रहे हो अगर वहाँ वबा फैल जाए तो वहाँ से ना निकलो। ये एक बहुत बड़ा संदेश है तमाम मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए। तो इस पर हमें अमल करने की ज़रूरत है।